जिला चिन्वाडा में मैरतन का आयोजन किया गया जिसमें आजजादी के अमरत महुस्टफ के अंदरगर, हरगर, तिरंगा, अभियान, कौरव, दिवस, अंकूर, अभियान के प्रति लोगों को जागरुक किया गया मैरतन का आयोजन चिन्वाडा पुलिस से ग्राउन में 21, 11 और 5 किलोमीटर दोड़ का आयोजन किया गया कलेक्टर सौरभ कुमार सुमन ने बताये कि यहां मैरतन जिले के लिए पहला प्रयास है इस आयोजन को परवता रोही भावना जहरिया के साथ मिलकर आयोजित किया गया मैरतन का आयोजन यदि सफल होता है तो एन्वल इवेंट के रूप में इसे आगे आयोजित किया जाएगा इसका प्रमुक उद्देश यूवाओं और सभी के लिए फिटनिस की और आकरशित करना है आजादी का अमरत माउस्टफ के बीच हर घर तिरंगा अभ्यान का भी आयोजन किया जाना है जिसमें 11 तारिक से लेकर 17 तारिक के मध्य में देश में हर घर तिरंगा फैराया जाना है जिसके लिए भी मेरतिन के माध्यम से जागरुकता फैलाई गई वहीं अंकुर अभ्यान के लिए भी ताकि हर व्यक्ति आगे आकर पौधार उपन करे वहीं इस वर्ष से 5 सतंबर को गौरब दिवस मनाया जाना है इस दिन ही छिनवाड़ा के नगर निगम की स्थापना हुई थी इसका आयोजन इसलिए किया जा रहा है ताकि उसके प्रती भी जागरुक हो सभी आगे सौरप कुमार सुमन ने संदेश देते हुए कहा कि हमें ऐसे मैरतन जैसी चीजों में सकरात्मक उर्जा को लगाना चाहिए यह हमारे शरीर और मानस पटल के लिए अच्छा है मैरतन के साथ ही इट राइट चैलेंज के तहट 15 किलोमीटर वाकत्थन का भी आयोजन किया गया मैरतन में भाग लेने के लिए लोगों में खाचा उच्छा देखा गया बता दे कि 21 वर्ग किलोमीटर मैरतन में वारणासी की शाम ने पहला इस्तान हासिल किया नागपुर की प्राजक्ता गोड बोले ने महिला वर्ग में पदग हासिल किया प्रतियोगिता में 21 वर्ग में 246, 11 किलोमीटर में 410 और 5 किलोमीटर में 2300 प्रतिभाग्यों ने हिस्सा लिया प्रतिभागियों को प्रोच साहित करने कलेक्टर सौरव सुमन साहित तमाम प्रशांसने का धिकारी मौजूद रहे ट्यागियों करने के दोस्टकимиGO सुवकर आ सुम्मो आπने के ले रहे याल ये के ॒ इताव लूास, भजे तैनाक, determine बाध भी कतेस्पनि लेरेदें उन्मने, ठीन भी और रहत भी, और रहत थाद similar कि बाद़ कि गाखेाष कि अdd कि गईग डाहिए, तेल से। कि अधर कोई देड़। नाध में साधू! मच के दाईयों करते हैं.... अधर सकती हमें, क्या थीक्रूल कि अमाद़ 귀irdy चिन्वाडा से बीजीन न्यूस के लिए शेखर राजपूत की रिपोर्ट